अधुनावयम द्वितिये पाथस्य एकम श्लोकम पठामा। श्लोक हस्ते दानम भोगो नाशस्तिस्च्रो गतयो भवन्ति वित तस्य यो न ददाती न भुगते तस्य त्रितिया गतिर भवते। अस्मिन श्लोके वयम पठामा नाशस्तिस्च्रो एकम पठाम परतते यहां संधी है अत्र शंधी अस्ती। भोगो यहां भी संधी हुई हुई है यो यहां भी संधी हुई हुई है अत्रपी संधी अस्ती गतिर भवेत अत्रपी संधिर बरतते अर्थम स्पष्टी करतूं अर्थ समझने के लिए स्पष्ट करने के लिए हम थोड़ा संधी विछेत को भी करके देखते हैं भोगो नाशस तिस्रो गतयो यह पूरा पद इस रूप में आएगा भोगह नाशह तिस्रह गतय हूँ भोगह नाशह तिस्रह गतय हूँ यो न यहां होगा यह न गतिर भवेत गतिही भवेत अत्रवयम पश्याम विसर्गस्थाने ओ अभवत अत्रविसर्गस्थाने सअभवत अत्रविसर्गस्थाने ओ अभवत पुनह गतय हूँ अत्रपी विसर्गस्थाने ओ अभवत आते विसर्ग स्थाने कुत्रचित ओ अभवत, कुत्रचित सअभवत, यो ना ददाती, यह न ददाती, न भुगते, तस से तृतिया गती ही भवेत हम ये देख चुके हैं, अतर पुना एक असमाकम किंचित अभधानम भवेत, तिस रह अतर के वार नहा संती, हम किमर्तम आतर बलम यच्छा में, प्राया जनहा यदि एवं वै लिखितम हस्ती, ते चिंते हैंती सात्र अस्ति, स्त्रत इती वदंती, वस्तुता अतर स्त्रन अस्ती, स्रा अस्ती, अते पश्या महा, तिस्रह त इस्रह, अत्रपी भूंगते, अत्रा भी गिंचित प्रवेमस्ति अत्वतति कतए अता संपूनम्भविषति भवगतए अनेर प्रकारेण यदावयं श्लोकम लिखामा पदानी लिखामा शब्दान लिखामा अनेके शाम वर्णा नाम परस्परम योगह भवते व्यंजनाणि भवेय हू तदा सन्युक्त व्यंजनामीति वयम कथयामह यधा अत्र कट संदर्भे अस्ति अत्वा सर संदर्भी अस्ति अधुनावयं प्रतेकं पदं प्रतक प्रतक दिश्ट वन्तह यदि वयं पद छेडं करतु मिछ्छामा तदा पश्यामा दानम भोगह नाशह तिस्रह गतह भवंति वितस्य यह न ददाति न भुंकते तस्य तृतिया गतिह भवंति यदि वयं अन्मय दिश्ट्या पश्यामा अन्मय भविष्यती अमत पश्टी क्रतवान अन्मय अथात पद क्रमह वितस्य तिस्रह गतेह भवंति अत्रवयं श्णोके पश्यामा अन्ते आसित गतेयो भवंति वितस्य परंतु अत्रवयं लिखित वन्तह वितस्य तिस्रह गते अन्य पिशे लियस्ति, कि दानम भोगों नाशः तिस्रह गतीह वितस्य भवन्ति अत्वा वयम इती मद्धे योजय प्वापी कर्तुम समर्था हा प्रन्तु सरलतया भवताम करते अधुना वयम चिंतेया महा एशा क्रम सम्मे कस्ति वित्तस्य तिस्रह गतेह भवान्ती दानम भोगह नाशह अत्रभवन्त अध्रक्षयंती कोष्ठक मद्धे मद्धे च लिखिता मस्ती च वर्ण इती लिखिता हा यद्यपी अत्रनाद रिश्यते अते भी अनेक वारम अतिरिक्त वर्णा नाम शब्दा नाम पदा नाम अपी अवशकता भवती तदा वयम अध्याहारम अथात आनेयामा तदा वयम कोश्ठक मद्धे लिखामा कि मर्थम स्पष्टी करतों यत इदम पदम यद्यविश्लो के न अस्ते परंतु अर्थ स्पष्टी करना अर्थां अस्य आवशकता भविश्यती तदर्थम वयम अत्रिच्य लिखित बंता यह न ददाती न भुकते तस्य तरितिया गति ही भवी तस्य कस्य कश्मि संदर वे चर्चाशित वितस्य तस्य अर्थात वितस्य इतनी भावा तत्व भविश्यती वयम अर्थम स्पष्टी करिश्यामा तो क्या मता God right the का वेयं प्राहया पश्यामा असमाकं जीमने यदी असमाभी सा धनम स्ति वेयं प्राहयाद्क धनसे उपयोगं कुथम कथम कुड़म aquíakti वयम कूर्महा अथवा तस्षे नाशः भिन प्रकारेण भवती अथवा वयम अन्यभ्य यच्छा भवती दानम अपन यच्छी त हलसके किम भविष्य दी नाशः भविष्य दी अधा धनस्षे नाशः भविष्य एशा भावा अत्र उक्तावर्तति अत्यव उक्तमस्ति वितस्य तिस्रह गतेहा भवंति धनस्य तिस्रह गतेहा तीन प्रकार की गतियां भवंति होती हैं धनस्य विवहरा त्रीप्रकार कहा धनस्य विवहरा किम किम दानम अर्थात यदा कदावयं धनस्य दानम कुर महा adhva भोगहा वयम धनसे उपयोगम कुरमहा अथवा स्वयमेव धनम नश्टम भवती चोरितम भवती अथवा किमा पियनेत भवेत प्रदु प्राया नश्टम भवती इती चिंतितम तर्या उक्तमस्ति यह न दगाती जो नहीं देता अथात यह दानम न करोती अनेभ्य न यच्छती न गृति तर्या उपयोगम न खरोती किम भविश्यती तृतिया गती काजित दानम प्रथमा गती भोगा बीत्या गती नाश्ट तृतिया गती अथा तदा नाश्ट भविश्यती अतेव अस्माविक्यम करणियं धनस्य उप्योगा करणियं अथवा अन्यशामकृते धनस्य दानम करणियं अनेथा धनम तुन नष्टम भविश्यती अतेव अस्माकम जीवने धनस्य केन प्रकारेन व्यवारा भवती इती तत्र उक्तम वर्थते कि धनम नष्टम भवती यदिवयं तस्य धनस्य उप्योगा मनो कुर महा अथवा अन्यशामकृते न यच्छा महा अतेव्य दिवयं चिंतया महा धनस्य रक्षणम भवेत तह अन्यभ्य दास्या महा अथवा धनस्य उप्योगा म करिश्या महा अधुनावयं द्वितिय पाठस्य द्वितियं श्लोकं पठा महा श्लोक हस्ते व्यसनान अंतरं सोख्यं स्वल्पं अप्यधिकं भवेत काशाय रसं आसाध्य स्वाद्वी दीव आंबु विन्दते अत्र अस्मिन श्लोके कानि-कानि पदानी संति तस्मात पूर्वं वयमेकवारं संधिय युक्तानी पदानी पश्यामा यथा व्यसनान अंतरं अत्र पद्वयं तत्रवतते एकमस्ति व्यसन पुनह अनंतरं अत्र संधिह अभवत एवामे स्वल्पम अप्यधिकम अत्र स्वल्पम अपी संयोगहस्ति अत्र पुना अधिकम तो स्वल्पम अपी अधिकम पुना काशायरसम आसाध्य काशायरसम आसाध्य अत्र पी काशायरसम पद द्वयम तत्र वर्तते शब्द द्वयम तत्र वर्तते पुना अत्रपश्यन तो स्वादु अतीव अम्बु यदि मैं पद छेदम कुर्महा धुना तदा किम किम भविश्यती व्यसनानंतरम व्यसनानंतरम ततर व्यसनानंतरम समासा हस्तियत्र तो मिलित्वा बदिश्यामह व्यसनानंतरम सोख्यम स्वल्पम अपी अधिकं भवेट काशायरसम अत्रपी काशायरसम आसाध्य स्वादु अतीव अम्बु विन्दते यदिवयम अन्वयम कुर्मह अथात अर्थ द्रिष्ट्या यदिवयम एकं क्रमं पश्यामह तदा भवती व्यसनानंतरम स्वल्पम अपी सोख्यम अधिकं भवेट यथा उधारन रुपें तत्रागतमस्ती काशायरसम आसाध्य अम्बु अतीव स्वादु विन्दते अत्र स्थान्द्वय वयम अर्थम अपी पश्यामह व्यसनानंतरम अत्र भवावस्ती दुख पश्चात इती दुखस्य पश्चात इती अम्बु जलम हम प्राहा देखते हैं कि लोगों के जीवन में जब बहुत दुखा जाते हैं थोड़ा सा भी अगर सुख प्राप्त होता है तो बहुत अच्छा लगता है जैसे हम देखते हैं कोई कसैली वस्तुम हम खालें जैसे आमला आदि हम खालें और फिर जल पियें तो कसैला था थोड़ा कटू था लेकिन उसके बाद जल पिया तो जल बहुत स्वाधिश्ट लगता है इस उदारन से समझाने का प्रयास किया है कि दुखों के बाद थोड़ा सा भी सुख बहुत अधिक सुख प्रतीत होता है जैसे कसैले पदार्थ के बाद उसे खाने के बाद पानी बहुत मीठा सा अच्छा सा बढ़िया स्वाधवारा लगता है सहभावा अत्र उक्तहा अत्र पश्यामा कि व्यसनान अंतरम दुखा नाम पश्चात स्वल्पम अपी निूनम अपी सोख्यम सुखम अधिकम भवेग प्रतीयते अधिकमे दृष्यते अधिकमे प्रतीयते यथा जैसे काशायरसम कसैली वस्तु इते हिंद्याम वयम कसैला कशायरसम यदा वयम खादा महां केंचित कटू अनुभूयते परन्तो तत्पस्चात आसाध्य प्राप्य अंबू जलम अतिव अत्यधिकम स्वादू विंदते स्वादू इते स्वादिष्टम भवते विन्दते यद्य पे प्राप्तार्थे तत्रभवते अत्रभावास्ते के अनुभूयते काशाय रसम यदा वयम स्वीकुर्महा तत्पशाद जलम पिवामहा जलम स्वादिष्टम इती प्रतियते तत्थैव अस्माकम जीवने अनेकानी दुखानी आगच्छंती पंदु तत्पशाद न्यूनम पेदी सुखम आगच्छे वयम बहु अधिकम सुखम अनुभावामह इती असिश्लोकस्य भावा